Hello everyone, welcome to my channel. आज फ्रेंड्स मैक्सिमम पेरेंट्स जिस प्रॉब्लम से परेशान होते हैं वो है बिहेवियरल इश्यूज़, है ना। एकदम से गुस्सा हो जाना, ज़मीन पे लेटना, हेड बैंगिंग करना, स्कूल में एकदम से मैम कुछ कह रही हैं उसका एकदम से रिस्पॉन्स देना। ऑटिज़म और एडीएचडी में बहुत ही कॉमन होता है एकदम से मेल्टडाउन आना, ठीक है, या मैनिया, मैनिया के सिम्टम्स, एकदम से बिहेवियरल इश्यूज़, इमोशंस एकदम से आ जाना, एकदम से रोना, एकदम से चिल्लाना, शाउटिंग करना, एंगर शो करना, मतलब नो कहने की क्षमता नहीं, नो सुनने की क्षमता नहीं होती इन बच्चों में। और साथ ही साथ ये जो एक्यूप्रेशर पॉइंट है वो हमारे फैरिंग्स को स्ट्रॉन्ग करता है, ठीक है। रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स लंग का पॉइंट है, नोज, फैरिंग्स, लैरिंग्स होते हैं ना, आपने रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इस तरीके से होता है, तो फैरिंग्स को हमारा स्ट्रॉन्ग करता है जिससे स्पीच प्रोडक्शन और जल्दी आती है। In case your child is not having speech, you are facing the problem of apraxia, उन लोगों के लिए लंग का पॉइंट है ये इलेवन, एल यू इलेवन। बहुत ही सिंपल है। ये देखिए, ये थंब है, इसके ये इस साइड बस, ये बस जहाँ पे ये नेल एंड हो रहा है, बस इस साइड थंब के ये वाला पॉइंट है हमारा एल यू इलेवन। इसको थर्टी सेकेंड्स दूसरे थंब से प्रेस करना है दिन में चार से पाँच बार। और रात में छोटा सा चने की दाल पेपर टेप से बांध दो, बच्चा नहीं लगवाता है तो पाँच बार चाहे दिन में दबा दो, और अगर बच्चा नहीं लगवाता रात में चने की दाल कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी मीडियम साइज़ की बिंदी चिपका दो, वो भी नहीं करता तो आप प्रेस कर दो पाँच छः बार। बहुत ही बेनिफिशियल पॉइंट है बिहेवियरल इश्यूज़ के लिए और फैरिंग्स और आवाज़ को स्ट्रॉन्ग और तेज़ करने के लिए, ठीक है। तो आज से ही इस पॉइंट, सिंगल पॉइंट पे आप काम करिए और आपको पता चलेगा जो बच्चे का बिहेवियर है उसमें एकदम से कामनेस आएगी, बच्चा पीसफुल होता चला जाएगा, उसमें जो एक स्थिरता, स्थिरता की कमी है, एकदम से जो वॉयलेंट बिहेवियर है, एग्रेसिव बिहेवियर है और नो सुनने की जो उसमें क्षमता नहीं है वो उसमें आने लगेगी। बहुत ही इफ़ेक्टिव पॉइंट है, आप डेली इसको करिए पाँच छः बार। क्रोनिक केस में तो डेली करते जाइए, टू वीक्स में रिज़ल्ट आने शुरू हो जाते हैं। जितना लॉन्ग टर्म करेंगे उतना जड़ से आपका बिहेवियर्स बच्चे के चले जाएंगे। Hope you like my video. Stay safe, stay healthy, bye bye.